अगर मैं आज के नुस्के की बात करूँ तो यह हमारे प्राचीन अयर्वेदा से लिया हुआ नुस्का है यानि वालमर्ण जी ने खुद इसके बारे में बताया है कि अगर हम पूरी ठंड यानि नवंबर से फरवरी तक अगर इस चीज को हम लेते रहें अपनी डाइट में करें तो without any exercise without any dieting हम इस पूरी सर्दियों में 6-7 kg वजन कम करेंगे बिना किसी उसके और अगर इसके all benefits की बात करूँ तो यह आपके बालों को बहुत अच्छा करेगा आपके नेल्स को बहुत अच्छा करेगा क्योंकि यह एक छारी चीज है और जो हमारे वेट को बहुत अ करता है बहुत अच्छे से आपके digestion को improve करेगा गरम होता है तो आपको सर्दी में सर्दी भी नहीं लगेगी और सेकंड गरम चीज का जो second benefit है वो है आपकी बॉड़ी में चर्बी को भी नहीं जमने देगा तो यह दो चीज है और सिर्फ और सिर्फ नवंबर से फर्वरी तक कोस्टिंग की बात करूं तो इससे minimum weight loss का कोई जरिया हो ही नहीं सकता है हर कोई अपॉर्ट कर सकता है इसको और एक बर ट्राइज जरूर करिएगा कि आप इसके benefits अगर एक बर खाएंगे तो जरूर याद करेंगे आयरवेदा को और बोलेंगे कि इसके बारे मुझे पहले क और आप और लोगों को रिकमेंड करेंगे इस चीज को साथ ही साथ इसे हर कोई ले सकता है ऐसा नहीं है कि थाइराइट पेशेंट, PCOD पेशेंट, डाइबटिक पेशेंट हर पेशेंट इससे ले सकता है सबसे अच्छी बार है इस चीज की की awesome result देता है और weight loss बहुत अच् करेंगे और उसके बगल में चोटी सी बैल आइकन लगी है उसे प्रेस करना बिलकुर भीवत मुलिएगा तो चले चलते हैं वीडियो की तरह फ्रेंट्स यहां पर मैं बात कर रहे ही वह है काले तिल आपको एक चोटी चमच लेना है कैसे लेना है वह अभी मैं आगे बताती लेकिन इन वीडियो की कुछ विशेशता है कुछ अच्छी चीजे मैं जरूर शेयर करना चाहूंगी की काले तिल में मोनो अस्रप्त पैटी एसिड ताय जाते हैं जो LDL कलेस्ट्रॉल के इस तब को कम करने में मदद करते हैं और आपकी जो ब्लड फ्लो है बोड़ी में या तिल के बीज में प्रोटीन, अमीनो एसेड बिट्मिन भी कॉंपलेक्स पाय जाते हैं जो आपको लंबे समय तक भूक नहीं लगने देते हैं और आपके भजन करने में कम करने में भी वहत व्रद्धी करते हैं इसलिए घर में जो भी 18 प्लस हो उसको आप दे सकते हैं यह कि अगर आपको मीठा खाने का मनना है तो ठंड में खा सकते हैं लेकिन दवंबर से स्टार्ट करेंगे और फर्वरी तक ही खाएंगे तो आप इसका छोटी वली चमच का वन टेबल स्पून सुबह नाश्ते के बाद दुपहर में खाने के बाद और आत के खाने के बाद पूर अच्छा वर्दान और सर्दियों का इससे अच्छा कोई भी अच्छा कुपाय नहीं हो सकता है वेड लॉस करने के लिए जो कि आपको बिना डाइटिंग और एक्सरसाइस के मिलने वाला है तो एक बाद इस नुस्केज को जरूर ट्राई करिएगा और मेरे साथ जैसा भी अच्छा तेल ही आ झाल गोटाय नहीं कुछ एक स्वाली नहीं कुछ को धाली अईसे कशाटव ये जिए और आपको लगी तक लेना है उसके नहीं लेंगे अगर आपको बहुत ज杯 ज़रूरत है तो आफी पूली तक लें लीज़िए उसके रही नहीं की जरुफे Judiper सब इंफर्मेटिव लगा हो तो लाइक कर दीजेगा चानल पसंद आ तो फटा फटा से सब्सक्राइब कर दियेगा तो मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई